हरे कृष्णा दोस्तों तो चलिए आज मेरे साथ एक नर्सरी का visit करते हैं और देखते हैं कि कौन कौन से फ्लावर जो वो नर्सरी में आ गए हैं। अभी जितने भी seasonal plant है सर्दियों वाले, वो सारे ही नर्सरी में आ गए हैं। तो आप इस वक्त visit कर सकते हैं अगर आपने नहीं किया है, क्योंकि ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ का जो seasonal plant है वो नर्सरी में आसानी से मिल रहा है इस वक्त। मुझे लेने थे गेंदे के फूल, मैं तो वही लेने आई थी, लेकिन नर्सरी में और भी बहुत सारे खूबसूरत प्लांट थे। यहाँ पे जो गेंदे के फूल थे उनमें काफ़ी ज़्यादा वैरायटी थी और मुझे कोई प्लांट लेना भी नहीं था। मैं गेंदा और गुलदाउदी ही लगाती हूँ विंटर में, लेकिन वहाँ पे परमानेंट जो प्लांट थे ना वो बहुत खूबसूरत थे, बहुत अच्छे लग रहे थे, जो कि अभी इनका समय है कि अभी इनको लगा सकते हैं। तो चलिए आज इनकी खूबसूरती देखते हैं और मेरे साथ नर्सरी की सैर करते हैं। जब भी मैं नर्सरी जाती हूँ तो मैं एक लिस्ट बना लेती हूँ कि मुझे ये ये वाले प्लांट लेने हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। कभी कभी कोई रास्ते में नर्सरी दिख जाती है तो ऐसे भी चली जाती हूँ। कई बार होता है कि लिस्ट जो बनाई होती है प्लांट की वो प्लांट नहीं मिलते हैं और कोई ही प्लांट मिल जाते हैं, वो पसंद आ जाते हैं तो वो ले आती हूँ। लेकिन मैं इतना ज़रूर ध्यान देती हूँ कि मेरे घर की लोकेशन कैसी है उसी के हिसाब से प्लांट खरीदती हूँ। तो आप भी जब भी आप नर्सरी जाते हो, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो नर्सरी वाले भैया से आप बात कर लें कि मेरे घर की लोकेशन ऐसी है, विंटर में ऐसे धूप आती है, समर में ऐसे धूप आती है, तो उसी के हिसाब से पौधे ले। शुरू शुरू में मैंने भी बहुत सारी गलतियाँ करी हैं जिससे मेरे प्लांट बहुत ज़्यादा मरे हैं। तो आज मैं नर्सरी कोई इतना नहीं है कि मैं प्लान करके आई थी कि मुझे ये प्लांट लेने हैं। आज सिर्फ मुझे मैरीगोल्ड लेना था, वो भी बेटे के स्कूल जाते टाइम रास्ते में ये कुछ नर्सरी पड़ती हैं, तो मेरा था कि ध्यान कि मुझे कुछ प्लांट लेने हैं, लेकिन वहाँ जाके देखा कि बहुत सारे परमानेंट प्लांट ऐसे हैं जो कि मेरी विश लिस्ट वाले हैं। ये पेपरोमिया है, पेपरोमिया में कम से कम पंद्रह सौ वैरायटीज़ है, मेरे पास अभी पाँच है, लेकिन यहाँ जब मैंने देखा पेपरोमिया की बहुत सारी वैरायटीज़ ही और बहुत अच्छे और हेल्दी प्लांट थे और हर प्लांट जो वो टू हंड्रेड का था। लेकिन हस्बैंड साथ थे, वो बार्गिंग अच्छी कर लेते हैं, मैं नहीं कर पाती हूँ। मैं इसमें थोड़ा डब्बा गोल ही हूँ क्योंकि मुझे बार्गिंग करना आता भी नहीं है। तो उन्होंने जो है थोड़ी सी बार्गिंग करके ये प्लांट जो मुझे पेपरोमिया का मिला वो वन फिफ्टी का मिल गया बाद में। तो मैंने तीन प्लांट ही लिए थे इसके। पॉइंटसेटिया जो है वो बहुत अच्छा था वहाँ पे, उसको देख के थोड़ा सा मन ज़रूर ललचाया क्योंकि ये मेरी विश लिस्ट वाला प्लांट था। अब पॉइंटसेटिया में भी दो तरह का होता है, एक येलो वाले पत्तों वाला भी होता है, इसे क्रिसमस ट्री भी कहा जाता है। ज़्यादातर इसी मौसम में आता है ये, क्योंकि अभी क्रिसमस भी आगे आने वाला है तो लोग इसे पवित्रता का प्रतीक भी मानते हैं और गिफ्ट में भी देते हैं क्रिसमस पे। जो क्रिसमस का त्यौहार मनाते हैं वो इसकी गिफ्टिंग भी करते हैं। तो ये प्लांट थोड़ा सा कॉस्टली था, थ्री फिफ्टी का प्लांट था, हालांकि बहुत हेल्दी था, बहुत अच्छा था, लेकिन वही कि बार्गिंग करनी पड़ी और मुझे जो बहुत अच्छे अच्छे प्लांट मिल गए यहाँ पे। तो मैंने दो चार प्लांट जो है वो ख़रीद लिए जो कि मेरी विश लिस्ट वाले थे। पेपरोमिया भी लिया मैंने, गेंदे के प्लांट भी लिए, ड्रेसिना सर्कुलोसा भी लिया। बहुत सारे ऐसे प्लांट थे यहाँ पे। सिंगोनियम की इतनी अच्छी वैरायटी थी और सारे प्लांट जो वो फिफ्टी फिफ्टी रुपीज़ में। अभी बहुत अच्छा मौसम है कि अभी जो आप ये वाले प्लांट खरीद सकते हैं। अगर आप seasonal plant खरीद रहे हैं तब तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर आप परमानेंट प्लांट खरीद रहे हैं तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए कि वैसे वाले प्लांट मत लीजिए जो अभी डोरमेंसी पीरियड में जाने वाले, क्योंकि हर एक पौधे का जो वो अलग अलग समय होता है ग्रोइंग टाइम का। जैसे कुछ विंटर में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं, कुछ समर में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। नर्सरी वाले भैया तो आपको दे देंगे, लेकिन हो सकता है कि घर जाके रिपोर्टिंग के बाद वो प्लांट जो वो मर जाए, इसलिए इस बात का जो आपने विशेष ध्यान रखना है। ये रहा एक छोटा सा टूर और कुछ टिप्स आपके लिए कि आप अगर प्लांट खरीद रहे हो तो किस बात का ध्यान रखना है। तो जल्दी मैं आपके लिए एक video share करूँगी कि मैंने कौन कौन से प्लांट लिए हैं और उनकी कितनी कीमत है। तो खूब सारे पेड़ पौधे लगाइए, हमेशा खुश रहिए, अपने आसपास के वातावरण को साफ रखिए। Happy gardening.